Welcome dear students to NDA maths classes by DB sir. तो बच्चों आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे exercise 2.5 chapter 2 that is polynomials of class 9 and इससे पहले हम डिस्कस कर चुके हैं up to exercise 2.4 we have completed. Okay, तो इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे question number 1 to 4। Okay, so without wasting much time so let start with the first question. देखिए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, use suitable identities to find the following products. तो पहले क्वेश्चन में केवल एक ही आइडेंटिटी का यूज़ कर रहे हैं हम, that is x plus a into x plus b equal to x square plus a और बी का सम, ए प्लस बी का sum into x into x plus और फिर ए और बी का प्रोडक्ट। ओके, तो इस आइडेंटिटी का यूज़ हम कर रहे हैं। अब इस आइडेंटिटी को अगर हम स्टडी करें तो यहाँ पे सामने में आ रही चीज़ें कि दोनों ब्रैकेट में दो दो टर्म्स हैं और जिनमें एक टर्म दोनों का सेम है। जैसे देखिए आप पहले ब्रैकेट में एक टर्म x है, दूसरे ब्रैकेट में भी एक टर्म x है, मीन सेम सेम है, और जो दूसरा टर्म है दोनों ब्रैकेट में वो अलग अलग है। ठीक है, तो इस आइडेंटिटी का यूज़ हम तब कर सकते हैं, बहुत ईजी तरीके से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। आगे चल के आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आगे सीनियर क्लासेस में। तो आपको ये सारी आइडेंटिटीज़ आनी चाहिए अच्छी तरीके से, ताकि आप अपने कैलकुलेशन को थोड़ा सा शॉर्ट बना सकें। ओके, तो देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने में है, क्वेश्चन नंबर वन का first part, x plus four into x plus ten. तो ये सिंपल सा हो गया आपका। तो x x यहाँ पे पहला टर्म सेम है तो पहले टर्म का स्क्वायर हो जाएगा x का स्क्वायर प्लस, और दूसरा जो टर्म है इन दोनों को ऐड कर दीजिए, तो दोनों को ऐड करिए कितना आ रहा है, दोनों को ऐड करके आ रहा प्लस फोर्टीन, तो प्लस फोर्टीन और इंटू आपका पहला टर्म जो था दोनों में जो सेम था वो x था, तो x से मल्टीप्लाई कर दिया। और उसके बाद इन दोनों को फिर आपने मल्टीप्लाई करना है फोर और टेन को, तो फोर टेन या फोर्टी प्लस फोर्टी, ये आपका रिजल्ट आ गया है। ठीक है, वैसे आप सेकेंड वाले पार्ट में बढ़े तो सेकेंड वाले पार्ट में देखिए आप पहला टर्म दोनों का सेम है, दैट मीन्स एक्स स्क्वायर ही आएगा पहले में, पहले टर्म का स्क्वायर, और फिर जो आपके सेकेंड सेकेंड टर्म है इनको ऐड कीजिए, प्लस एट और माइनस टेन क्या बनेगा आपका, प्लस एट माइनस टेन कितना बनेगा, माइनस टू, तो यहाँ हमने माइनस टू लिख दिया, दोनों को ऐड करके माइनस टू आ गया, माइनस टू और एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू एक्स बन गया। ओके, अब उसके बाद आपने एट और माइनस टेन को मल्टीप्लाई करना है, प्लस एट और minus ten means plus minus minus eight ten या एट्टी, ये आपका रिजल्ट आ चुका है। तो बहुत सिंपल तरीके से आपका रिजल्ट आ जाता है।
इसके द्वारा। थर्ड वाले में देखिए आप, थर्ड वाले ब्रैकेट में दो ब्रैकेट यहाँ भी है, पहला टर्म दोनों का सेम है, दैट मीन्स एक्स नहीं है, एक्स की जगह पे थ्री एक्स है। तो हम क्या करेंगे, पहले टर्म का स्क्वायर थ्री एक्स का स्क्वायर और फिर दूसरे दूसरे टर्म को हमने ऐड किया तो प्लस फोर और माइनस फाइव से क्या आ जाएगा, माइनस वन। तो माइनस वन इंटू क्या करेंगे, पहला टर्म, तो पहला टर्म जो दोनों का सेम था उसको मल्टीप्लाई कर दिया। तो यहाँ पे पहला टर्म x नहीं है, थ्री एक्स है, तो हमने यहाँ पे इंटू थ्री एक्स लिख दिया, ठीक है। और उसके बाद सेकेंड टर्म्स को आपस में मल्टीप्लाई कर दिया है, सेकेंड सेकेंड दोनों के, तो plus four into minus five that is minus twenty. तो what you are getting here, three x का whole square that means nine x square आ जाएगा, और minus plus minus one three या थ्री एक्स माइनस ट्वेंटी, ये आपका रिजल्ट हो गया। Okay, hope this is clear. तो यहाँ तक का आपका क्लियर है। तो इसके बाद क्वेश्चन नंबर इसका जो फोर्थ और फिफ्थ पार्ट है, इसमें आप दूसरी आइडेंटिटी का यूज़ कर सकते हैं, हालांकि इस आइडेंटिटी से बन जाएगा, बट इसमें ज़्यादा बेटर रहेगा कि आप ये वाले आइडेंटिटी का यूज़ करें, a plus b into a minus b equal to क्या होता है आपका a square minus b square, ठीक है। जब दो ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करना हो, दोनों ब्रैकेट में दोनों टर्म्स आपके सेम हो, बट केवल साइन में चेंजेस हो, एक ब्रैकेट में प्लस है दूसरे में माइनस है, बाकी पहला पहला टर्म दूसरा दूसरा टर्म दोनों का सेम है। ओके, तो यहाँ पे भी ऐसा ही कुछ कहानी हो रही है। क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए आप, पहला टर्म आपका सेम है वाई स्क्वायर, दूसरा टर्म भी सेम है थ्री बाई टू, बट केवल साइन में चेंजेस हैं प्लस और माइनस का, ठीक है। तो इसमें हम सीधे सीधे हम आइडेंटिटी का यूज़ कर देंगे, कौन सा वाला, a minus b into a plus b equal to a square minus b square. तो ए क्या है यहाँ पे, ए आपका वाई स्क्वायर है, तो ए का स्क्वायर कर दिया हमने, ए आपका वाई स्क्वायर था, वाई स्क्वायर का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो बी क्या है आपका थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू का स्क्वायर, तो कितना आ जाएगा, वाई की पावर, पावर के ऊपर पावर होती है तो पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं, फोर आ गया, टू टू जा फोर माइनस थ्री का स्क्वायर कितना हो गया नाइन, टू का स्क्वायर फोर, तो ये आपका रिजल्ट हो चुका है, ठीक है। इन द सेम मैनर आप फिफ्थ वाले पार्ट को देखिए, a minus b a plus b, तो a square minus b square यहाँ ही बन रहा है, तो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ओके, तो nine minus four x square. तो पहला क्वेश्चन के सारे पार्ट्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, hope this is clear. Come to question number second. तो सेकेंड वाले में आइए, evaluate the following products using multiplying directly, without sorry without multiplying directly, means बिना डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन के आपने इसका रिजल्ट निकालना है, दैट मीन्स आइडेंटिटी का यूज़ करना है। तो हम इनको तोड़ेंगे, इनको इस तरीके से तोड़ेंगे ताकि हम आइडेंटिटी का यूज़ कर सकें। जैसे हमने बहुत सारी आइडेंटिटीज़ पढ़ी हैं, जैसे ऊपर में तो एक आइडेंटिटी हमने अभी भी पढ़ी, दो आइडेंटिटीज वैसे ऊपर में पढ़ ली हमने, एक तो x plus a into x plus b वाला था और दूसरा दूसरा था आपका a minus b into a plus b. तो ऊपर वाले आइडेंटिटी में क्या था, x square plus a plus b x plus a b था और दूसरे वाले में था a square minus b square. वैसे इन्हीं दो आइडेंटिटी से बन जा रहा है क्वेश्चन भी, ठीक। <clears throat> तो फर्स्ट वाले देखिए आप, hundred three into hundred seven है, तो it can be written as hundred plus three. Hundred three को हमने ब्रेक कर दिया और लिखा ब्रैकेट में हंड्रेड प्लस थ्री, बीच में आपका प्रोडक्ट का साइन है, मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन का साइन है, और हंड्रेड सेवन को लिख दिया हंड्रेड प्लस सेवन, ठीक है। तो आप देखिए दोनों ब्रैकेट में आप नोट करेंगे कि दोनों ब्रैकेट में पहला टर्म जो है एक टर्म सेम है, तो that means आपका जो पहले वाली आइडेंटिटी थी जो हमने यूज़ की थी x plus a into x plus b वाला यूज़ होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मीन्स पहले टर्म का स्क्वायर, that means जो टर्म सेम है उसका स्क्वायर, और थ्री और सेवन जो आपके डिफरेंट टर्म्स थे इनको ऐड किया तो प्लस टेन आ गया, प्लस टेन इंटू पहला टर्म जो दोनों का सेम था, ओके। और उसके बाद जो डिफरेंट टर्म्स थे उनको मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस सेवन थ्री या ट्वेंटी वन। तो what you are getting here, one two three four, one two three four, hundred का स्क्वायर टेन थाउजेंड हो गया, plus ten into thousand, sorry ten into hundred thousand आ गया, और प्लस ट्वेंटी वन। तो आपका रिजल्ट आ चुका है one thousand, sorry eleven thousand twenty one, ठीक है, इलेवन थाउजेंड ट्वेंटी वन ये आपका आंसर हो जाएगा। Okay, hope this is clear. तो इस तरीके से आपने इसका सेकेंड पार्ट भी करने हैं, तो सेकेंड पार्ट को कैसे करेंगे देखते हैं। हाँ, सेकेंड वाले में देखिए 95 फाइव इंटू नाइन्टी सिक्स है, इसको हम लिख सकते हैं equal to, it can be written as 90 plus five into ninety plus six, ऐसे लिखा जा सकता है कुछ। अब इनका पहला टर्म सेम है, देखिए आप 90 90 दोनों ब्रैकेट में 90 है, तो उसको हम पहले पहले टर्म का स्क्वायर लिख देंगे 90 का स्क्वायर, और उसके बाद सेकेंड टर्म जो डिफरेंट है इनको ऐड करेंगे तो आपका आ रहा है कितना 11, तो प्लस 11 इंटू नाइन्टी, eleven into ninety आपका आ जाएगा। उसके बाद डिफरेंट जो टर्म्स हैं इनको मल्टीप्लाई कीजिए, फाइव सिक्स या थर्टी सीधे आ गया, तो what you are getting here ninety का स्क्वायर आ गया आपका eighty one hundred plus eleven into था आपका ये eleven into ninety, that means what you are getting here nine hundred ninety plus thirty. तो यहाँ से आपका आ जाएगा zero nine ten eleven twelve carry one, और उसके बाद आपका nine ten eleven carry one nine, तो nine thousand one hundred twenty. तो आप चेक कर सकते हैं जीरो जीरो जीरो, सेकेंड आपका आ गया थ्री नाइन थ्री ट्वेल्व, ठीक है, कैरी वन, और उसके बाद थर्ड प्लेस में आपकी आ जाएगी nine ten eleven carry one nine, ठीक है, बिल्कुल सही है। तो this will be the answer to this question. Okay, come to question number three, sorry second का थर्ड पार्ट, हंड्रेड फोर और हंड्रेड सिक्स सॉरी नाइन्टी सिक्स को मल्टीप्लाई करना है, तो hundred four can be written as hundred plus four और ninety six can be written as hundred minus six. तो आपने इस तरीके से ब्रेक करना है ताकि आप आइडेंटिटी का यूज़ कर सके, ठीक है। तो यहाँ भी आप इसी आइडेंटिटी का यूज़ कर रहे हैं वैसे देखा जाए तो। तो यहाँ पे पहला टर्म दोनों का सेम है, ठीक है, और दूसरा टर्म आपका क्या है, डिफरेंट है, तो आप इसी आइडेंटिटी का यूज़ कर लीजिए। फिर हंड्रेड का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका, वन टू थ्री फोर आ जाएगा, और फिर आपने प्लस फोर और माइनस सिक्स किया, कितना आ जाएगा आपका, माइनस टू इंटू आपका हंड्रेड, और उसके बाद प्लस फोर और माइनस सिक्स को मल्टीप्लाई किया तो माइनस ट्वेंटी फोर आ गया। तो what you are getting here, ten thousand minus two hundred minus twenty four, that means what you are getting at last ten thousand minus two hundred twenty four. तो इसको सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, सिक्स नाइन में से टू गया सेवन, नाइन में से टू गया सेवन, फिर आपका यहाँ बचे nine, nine thousand seven hundred seventy six. This will be the result to this answer. Okay, तो यहाँ तक का क्लियर हो गया questions. Come to question number three. तो थ्री पे आइए, factorise the following using appropriate identity. Simple सा क्वेश्चन है, आइडेंटिटी का यूज़ करना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन पे आपके आइडेंटिटीज लग रहे हैं, वैसे आपने ये क्लास एट में कर ही रखे हैं। तो देखिए पहला टर्म आपका नाइन एक्स स्क्वायर है और लास्ट वाला टर्म वाई स्क्वायर है, तो इसको होल स्क्वायर के फॉर्म में कन्वर्ट कीजिए नाइन एक्स स्क्वायर को। तो नाइन किसका स्क्वायर होता है, थ्री का, तो थ्री एक्स का होल स्क्वायर हमने लिख दिया है, ए स्क्वायर आपका ही बन चुका है, ठीक है। और लास्ट में आपका वाई स्क्वायर तो ऑलरेडी होल स्क्वायर के फॉर्म में ऑलरेडी है, हम्म, और बीच में हमने लिख दिया टू इंटू पहला वाला जो आपका था थ्री एक्स और दूसरा वाला था जो वाई, ठीक है। तो यहाँ पे आइडेंटिटी बन रही है आपकी A square plus two A B plus B square. देखिए आप इसको बीच वाले टर्म को मल्टीप्लाई कीजिए तो आपका वही टर्म आ रहा होगा, टू थ्री या सिक्स और एक्स वाई, तो सिक्स एक्स वाई ऊपर में भी आपका सिक्स एक्स वाई था, तो ये आपने क्लास एट में पढ़ा ही था। इस वाले आइडेंटिटी का जो है यूज़ कैसे किया जाता है, इस तरह के क्वेश्चन भी आपने सॉल्व किए थे। तो यहाँ आपका डायरेक्टली आ जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये आपका बन चुका है, ठीक है। वैसे आपका सेकेंड पार्ट है, इसको भी आप होल स्क्वायर के फॉर्म में कन्वर्ट कीजिए, टू वाई का होल स्क्वायर और लास्ट में आपका वन है, वन किसका स्क्वायर होता है, वन का ही, और बीच में माइनस का साइन है, टू इंटू पहला वाला क्या था आपका टू वाई और दूसरा वाला क्या था वन। अब इनको मल्टीप्लाई करके चेक कीजिए क्या मिडिल टर्म के बराबर आ रहा नहीं आ रहा ऊपर में, तो टू टू या फोर इंटू वन, फोर वन या फोर, फोर वाई आपका आ रहा है, ठीक है, बिल्कुल सही है, मिडिल टर्म के बराबर आ रहा है, दैट मीन्स यहाँ आइडेंटिटी बन गई आपकी टू वाई माइनस वन का होल स्क्वायर। तो इसको फैक्टराइज करना था, तो एक स्टेप और लिखेंगे आप यहाँ पे, एक स्टेप क्या लिखेंगे, three x plus y into three x plus y. पहले वाले में भी आप दो बार लिखिए क्योंकि फैक्टराइज करने हैं, फैक्टर्स के प्रोडक्ट के फॉर्म में एक्सप्रेस करना है, तो इतना नहीं चलेगा, two y minus one into two y minus one. Okay, hope this is clear. तो इसके बाद इसका थर्ड पार्ट आता है, तो थर्ड पार्ट पर तो सीधे आइडेंटिटी बन रही है A square minus B square, तो इसको हम ब्रेक कर सकते हैं, फैक्टराइज कर सकते हैं A plus B into A minus B. तो क्वेश्चन नंबर वन में यूज़ किया था हमने इस आइडेंटिटी का, बट अब इसका उल्टा यूज़ करना है। तो एक्स स्क्वायर तो ऑलरेडी स्क्वायर के फॉर्म में है, Minus y square upon hundred को हम होल स्क्वायर के फॉर्म में क्या लिखेंगे, हंड्रेड किसका स्क्वायर होता है, टेन का, तो वाई अपॉन टेन का होल स्क्वायर आपका ये बन गया है। ठीक है, तो यहाँ से आपका आइडेंटिटी बन गई a square minus b square, तो ए प्लस बी, बी आपका वाई अपॉन टेन हो गया, ए आपका एक्स हो गया, x minus y upon ten. Okay, hope this is clear. तो क्वेश्चन नंबर थ्री तक कंप्लीट हो गया। चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए आप, expand each of the following using suitable identities. तो यहाँ पे भी एक ही आइडेंटिटी का यूज हो रहा है आपका, a plus b plus c का whole square, okay, that is equal to a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a. Two a c लिखो, सी ए लिखो, बात एक ही है। तो इस आइडेंटिटी का यूज़ हम करेंगे, a plus b plus c का होल स्क्वायर इक्वल टू, आप इसको नोट कर लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे तीन तीन टर्म आपको दिख रहे होंगे सारे ब्रैकेट्स में, और उस, उसके ऊपर में होल स्क्वायर है। तो पहला वाला तो ईजी है आपका। <clears throat> पहला वाला क्या हो जाएगा फिर आपका, सबसे पहले ए की जगह पे आपका x है, तो ए का स्क्वायर आपका बन गया एक्स स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर क्या हो जाएगा, टू वाई है आपका, तो टू वाई का होल स्क्वायर करेंगे तो आपका आ जाएगा टू का स्क्वायर फोर और वाई स्क्वायर। ठीक है, प्लस सी का स्क्वायर, सी की जगह पे फोर जेड है, तो फोर जेड का होल स्क्वायर करेंगे कितना आएगा सिक्सटीन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, जेड का स्क्वायर जेड स्क्वायर। ठीक है, प्लस टू ए बी, तो ए और बी को मल्टीप्लाई कीजिए, फिर टू से लास्ट में मल्टीप्लाई करेंगे, तो ए और बी को जब मल्टीप्लाई करेंगे हम तो क्या आ रहा है, एक्स इंटू टू वाई कितना हो रहा है, एक्स इंटू टू वाई आपका टू एक्स वाई हो गया, फिर टू से मल्टीप्लाई किया तो फोर एक्स वाई आ गया, प्लस फोर एक्स वाई हमने लिख दिया। ठीक है, फिर बी और सी को मल्टीप्लाई कीजिए, तो बी आपका टू वाई है, सी फोर जेड है, तो कितना आएगा फोर टू या एट वाई जेड, फिर आपने टू से मल्टीप्लाई किया तो sixteen plus sixteen y z हो गया। एंड then फिर आपने क्या करना है, ए और सी को, ए और सी को मल्टीप्लाई करना है, ए से सी को, तो पहले ए और सी को मल्टीप्लाई कीजिए, कितना आ रहा है फोर जेड इंटू एक्स, तो फोर जेड एक्स हो गया, और उसको फिर टू से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा एट, फोर टू या एट जेड एक्स, तो एट जेड एक्स ये आपका रिजल्ट हो जाएगा। This will be the answer to this question. Okay, second वाले में देखिए, हालांकि यहाँ साइन अलग है तो इससे घबराना नहीं है, सिंपल इसी फॉर्मूले का हम यूज़ करेंगे। देखिए आप सबसे पहले तो पहले टर्म का स्क्वायर कीजिए आप, टू एक्स का स्क्वायर, तो टू एक्स का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका, टू का स्क्वायर फोर होता है, तो फोर एक्स स्क्वायर आपने लिख दिया। फिर क्या करेंगे आप, बी का स्क्वायर, तो बी आपका माइनस वाई है, तो माइनस वाई का स्क्वायर करूंगा तो कितना जाएगा, प्लस वाई स्क्वायर ही आएगा, माइनस का स्क्वायर भी प्लस ही होता है, तो हमने कर दिया वाई स्क्वायर। फिर आपने जेड का स्क्वायर प्लस जेड है तो जेड का स्क्वायर कर दिया। फिर मैंने क्या कहा था आपसे, ए और बी को मल्टीप्लाई कीजिए, उसके बाद टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ए और बी को मल्टीप्लाई कीजिए, ए आपका टू एक्स है, बी माइनस वाई है, तो two x into minus y कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे साइन का भी ध्यान रखना पड़ेगा, तो plus minus minus two x y आ गया, माइनस टू एक्स वाई को फिर आपने टू से मल्टीप्लाई किया तो माइनस फोर एक्स वाई आ गया। ओके, उसके बाद बी और सी को मल्टीप्लाई कीजिए, तो बी आपका माइनस वाई है, जेड सॉरी सी आपका जेड है, प्लस जेड है, तो minus y into plus z कितना हो गया आपका माइनस वाई जेड, उसको टू से मल्टीप्लाई किया तो माइनस टू वाई जेड आ गया। ओके, एंड उसके बाद लास्ट में ए और सी को मल्टीप्लाई करना है आपने, पहला और लास्ट वाला जो है, तो टू एक्स और दोनों आपके पॉजिटिव हैं तो पॉजिटिव का ही साइन आएगा, plus two z x plus two z z x आ रहा है, फिर उसको आपने टू से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया टू टू या फोर जेड एक्स, ये आपका रिजल्ट हो जाएगा। Okay, hope this is clear. तो उसी टाइप से आपने थर्ड वाला खुद कर लीजिएगा, आप ट्राई कीजिएगा, फोर्थ वाले में ट्राई कीजिएगा एंड फिफ्थ वाले में ट्राई कीजिएगा। दोनों टाइप की हमने डिस्कस कर लिया। यहाँ पे साइन आपके अगर माइनस माइनस मारे तो उसको घबराना नहीं है, किस तरीके से करना आपके सामने में क्लियर है। एक सिक्स्थ वाला हम यहाँ पे कर लेते हैं। सिक्स्थ वाले में देखिए तीन यहाँ पे भी आपका a plus b plus c का होल स्क्वायर है, तो ए का स्क्वायर करेंगे पहले तो आप ए क्या है आपका, ए आपका वन अपॉन फोर ए है, तो इसका स्क्वायर करूंगा तो कितना आ जाएगा one upon sixteen a square हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद बी की जगह पे आपका minus one upon two b, तो इसका स्क्वायर करूंगा तो माइनस का स्क्वायर तो प्लस ही बनेगा, तो वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर हो गया और बी का स्क्वायर बी स्क्वायर आ गया। ओके, प्लस सी स्क्वायर किया तो प्लस सी स्क्वायर माने वन का स्क्वायर वन। ओके, फिर उसके बाद मैंने आपसे कहा था कि ए और बी को मल्टीप्लाई करूँ, तो ए और बी को मल्टीप्लाई कीजिए। ए की जगह पे वन अपॉन फोर ए है और बी की जगह पे minus one upon two b है, तो दोनों को मल्टीप्लाई करके आपका साइन तो नेगेटिव का आएगा पहली बात तो, प्लस माइनस माइनस। ओके, अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, पहले कितना आ रहा है वन वन जा वन, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई किया और डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई किया, फोर टू जा एट आ गया और साथ में आपका ए बी आ जाएगा, बट इसको आपने फिर टू से ही मल्टीप्लाई किया तो इंटू टू हमने यहाँ लिख दिया, ठीक है। लास्ट में इंटू टू भी करना है तो उसको लास्ट में लिख दिया, ठीक है। उसके बाद सेकेंड और थर्ड वाला जो है आपका बी और सी, इनको मल्टीप्लाई करना है तो मल्टीप्लाई कीजिए, माइनस प्लस माइनस, तो माइनस का ही साइन आएगा और वन वन जा one, one upon two b आ जाएगा आपका ही। इसको मल्टीप्लाई करना है किससे लास्ट में, फिर टू से, टू यहाँ पे लिख दिया हमने। फिर पहला और लास्ट ए और सी, तो one upon four a into one plus one, तो प्लस का ही साइन आएगा, तो प्लस का ही साइन आएगा तो प्लस लिख दिया हमने, और वन से मल्टीप्लाई करिए तो इतना ही रहेगा, वन अपॉन फोर ए ही रहेगा, और इसको इंटू किया किससे, टू से, ठीक है। अब बाकी आप कैंसिल कर दो इसको, कैंसिल करके आपका रिजल्ट आ जाएगा। देखिए टू से यहाँ कैंसिल हो गया लास्ट में, टू टू या फोर, और यहाँ टू से टू कैंसिल हो गया सेकंड लास्ट में, और थर्ड लास्ट में टू फोर या एट। अब जो बचा उसको आप लिख दीजिए, ए स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन भी लिख सकते हैं आप, या आप one upon sixteen a square लिखो, बात एक ही है, ठीक है। और one upon four b square है, इसको ऐसे ही रहने देंगे आप तब भी चलेगा, या आप बी स्क्वायर अपॉन फोर लिख दें तो भी चलेगा। प्लस वन माइनस आपका आ गया ए बी अपॉन फोर और यहाँ क्या बचा आपका माइनस बी ओनली, और लास्ट में बचा आपका a upon two. Okay, hope this is clear. तो इस तरीके से आपने इसको सॉल्व करना है, इतना ही छोड़ देंगे तब भी चलेगा, एलसीएम लेकर ये फर्दर सॉल्व कर दो तब भी आप जो रिजल्ट आएगा it will be okay. Okay, या इतना ही छोड़ना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, ये एलसीएम ले लो once again, once I am telling you, तो उसके बाद भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। Okay, hope this is clear. तो come to question number five. तो फाइव वाले में आइए, फाइव वाला जो आपका पार्ट है factorise four x square plus nine y square plus sixteen z square plus twelve x y minus, तो ये भी आपका इसी आइडेंटिटी का यूज़ हम करेंगे, ठीक है, इसी आइडेंटिटी का यूज़ करेंगे, बट इसको उल्टे ऑर्डर में आपने देखना है। A square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a equal to a plus b plus c का होल स्क्वायर। तो उल्टे तरीके से आपने आना है, पीछे से आगे की तरफ बढ़ना है, तो इस तरीके से आपने इसको सॉल्व करना है। अब इसको सॉल्व करने का तरीका क्या रहेगा ध्यान रखें, फार्मूला तो आपने यही यूज़ करना है जो आपने सामने में लिखा है, जो ऊपर वाले क्वेश्चन में हमने फार्मूला यूज़ किया था बस उसका जस्ट उल्टा, ठीक है। यहाँ एक्सपेंडेड फॉर्म में आपने इसको कंपैक्ट फॉर्म में लाना है। तो इसको करने के लिए सबसे पहला ध्यान रखेंगे इसमें, क्योंकि बहुत सारे बच्चे यहाँ पे मिस्टेक्स करते हैं साइन में, ठीक। तो मैं इसको किस तरीके से बता रहा हूँ ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहला स्टेप हम जाएंगे रफ में, रफ में जाएंगे और लास्ट के जो तीन साइन हैं, लास्ट के जो तीन साइन हैं प्लस माइनस माइनस, इसको जाके रफ में लिख देंगे, लास्ट के तीन साइन के रफ में, ठीक है। ये स्क्वायर वाले टर्म को छोड़ते हुए, स्क्वायर वाले टर्म यहाँ पे तीन है, Y x square y square z square, इनको छोड़ दीजिए। इनको छोड़ते हुए जो बाकी के टर्म्स बचते हैं यहाँ पे एक्स वाई वाई जेड और जेड एक्स वाले सीक्वेंस में ऑलरेडी हैं x y y z z x, ठीक है। तो लास्ट के जो तीन साइन हैं आप यहाँ लिख दीजिए रफ में, ठीक। अब देखिए यहाँ पे हम देखते हैं, अब अपना दिमाग थोड़ा सा चलाएंगे। ये जो सबसे पहला साइन है प्लस का है, आपको मालूम है प्लस का साइन किससे बनता है, या तो प्लस प्लस को मल्टीप्लाई करेंगे तब प्लस का साइन बनेगा, या माइनस माइनस को मल्टीप्लाई करेंगे तब प्लस का साइन बनेगा, ठीक है। अब सेकेंड नंबर का साइन क्या है आपका माइनस। अब माइनस बनने के लिए हमारे पास क्या चाहिए, एक प्लस तो ऑलरेडी है यहाँ पे, ये देखिए आप, मैंने लगा दिया यहाँ पे तीर का निशान, इसकी एक, एक तरफ तो प्लस है ही है, प्लस के साथ क्या लूँगा कि ये माइनस बन जाए, तो प्लस के साथ माइनस ही लूँगा, जाहिर सी बात है, ठीक, यहाँ से क्लियर हो गया। और दूसरा आपका एक कोने पे माइनस के एक कोने पे नीचे माइनस है, तो माइनस के साथ क्या लूँगा कि माइनस बन जाए, तो यहाँ प्लस लूँगा, ठीक। अब चेक कर लेंगे, कर लेंगे आपके दो सिचुएशन बन गई आपके सामने में, एक तो ऊपर वाली सिचुएशन है प्लस प्लस माइनस, और दूसरी वाली सिचुएशन है माइनस माइनस प्लस।
ठीक है, तो ऊपर वाली सिचुएशन को देखें तो उसका पहला और लास्ट को मल्टीप्लाई कीजिए तो क्या आ रहा है, प्लस माइनस माइनस, जो कि लास्ट वाले साइन के बराबर आ रहा है आपका। देखिए लास्ट वाला साइन आपका माइनस का था, और दूसरे वाले केस में भी देखिए दूसरा वाला जो सिचुएशन है पहला साइन माइनस का है और लास्ट साइन यहाँ प्लस का है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके भी आपका लास्ट वाला जो साइन आ रहा था ऊपर में जो हमने टॉप में लिखा था प्लस माइनस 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 के बराबर आ रहा है। ठीक है, तो क्लियर है, आपने इतना ही करना है। अब अब आपके सामने में रिजल्ट सामने में है, या तो आप पहले वाले सिचुएशन को लेते हुए चलो, ये भी सही होगा, प्लस प्लस माइनस आया था पहले वाले केस में, और दूसरे वाले केस से क्या आ रहा था आपका माइनस माइनस प्लस, दोनों सही है। मीन्स कहने का मतलब है कि आप पहले वाले को प्लस बनाइए, पहले वाले को प्लस लीजिए, दूसरे वाले को प्लस लीजिए, तीसरे वाले को माइनस लीजिए, या पहले वाले को माइनस, दूसरे वाले को माइनस और तीसरे वाले को प्लस। That means यहाँ पे समझाने वाली बात क्या है, देखिए आप, तो यहाँ मैंने लिखा रफ में आया, मैं सबसे पहले लिख दिया प्लस प्लस माइनस। ठीक है, देखिए आप, मैं जो क्वेश्चन नंबर वन के ऊपर में देखिए स्टार्टिंग से मैंने क्या लिख दिया, प्लस प्लस माइनस, क्यों मैं आप पहले वाले केस के अकॉर्डिंग चल रहा हूँ और दूसरे वाले केस के अकॉर्डिंग चलोगे तब भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब आपने ध्यान रखना है कि पहले वाले को आपने प्लस ही लेना है, तो इसको हम फोर किसका स्क्वायर होता है, टू का, तो टू एक्स का स्क्वायर लिख दिया हमने इसको, प्लस टू एक्स का स्क्वायर। फिर दूसरे वाले को नाइन वाई स्क्वायर, तो हम इसको प्लस थ्री वाई का स्क्वायर लिखेंगे, थ्री वाई का स्क्वायर, क्योंकि इसके ऊपर प्लस का ही साइन लिखा है हमने, और यहाँ माइनस का साइन लिखा है, इसका ध्यान देंगे आप। ठीक है, यहाँ माइनस का साइन लिखा है तो हम लिख देंगे प्लस, इसको लिख देंगे हम माइनस फोर जेड का स्क्वायर। फोर का स्क्वायर भी आपका सिक्सटीन होता है और माइनस फोर का स्क्वायर भी सिक्सटीन होता है, लेकिन यहाँ माइनस फोर लिखेंगे क्योंकि जो साइन हमने यहाँ पर बनाया था वो माइनस का था। ठीक, अब उसके बाद बाकी आपने वही करने हैं, प्लस टू इंटू पहला टर्म और सेकेंड वाला टर्म स्क्वायर को छोड़ते हुए two x into three y, okay. फिर सेकेंड टर्म और थर्ड टर्म स्क्वायर को छोड़ते हुए साइन बाकी सब लेंगे आप, two into three y into minus four z आपने लिख दिया। फिर उसके बाद आया आपका टू इंटू पहला और लास्ट, पहला और लास्ट माने ये आपका two x into minus four z लिख दिया। ठीक है, तो यहाँ से आपके पास आइडेंटिटी बन गई कौन सी वाली, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a, that means a plus b plus c का होल स्क्वायर बन गया। ए आपका टू एक्स है, बी आपका प्लस थ्री वाई है और सी आपका क्या था माइनस फोर जेड है का होल स्क्वायर। अगर आप ये सारा स्टेप बीच का स्टेप गोल भी करते तब भी आपका ये रिजल्ट डायरेक्टली हमारा स्टार्टिंग में ही आ गया था, इतना सब कुछ करने की जरूरत नहीं, केवल हमने डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए ये इस फॉर्मूले का हम यूज़ करते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं। अदरवाइज रिजल्ट आपका शुरू में ही आ चुका है आपका टू एक्स, क्योंकि हमने साइन पहले लिख दिए थे plus plus minus, that means plus two x plus three y minus four z का होल स्क्वायर आपका स्टार्टिंग में ही आ जाता अगर इसको सॉल्व बीच वाले स्टेप को हम स्किप भी करते थे तो। ठीक है, होप दिस इज क्लियर.
तो सेकेंड वाले पार्ट में चलते हैं, इसको भी फिर दोबारा एक बार जिसको समझ में नहीं आया पहला दूसरा समझने में उससे आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो चलते हैं दूसरे वाले पार्ट में, फिर से हम रफ में गए, रफ में लिखा हमने लास्ट के तीन sign minus plus minus minus plus minus. अब देखिए सबसे स्टार्टिंग में माइनस है, तो माइनस किस किस से बनता है, माइनस बनता है या तो प्लस माइनस से या माइनस प्लस से, दो सिचुएशन यहाँ भी क्रिएट हो रही हैं। उसके बाद सेकेंड नंबर का साइन आपके पास प्लस का था, तो प्लस किससे बनता है, एक कोने पे तो इसका माइनस ऑलरेडी है, प्लस के एक कोने पे हमने माइनस ये है, इसको हम ऑलरेडी इंक्लूड करेंगे तो माइनस के साथ क्या लेंगे कि प्लस बन जाए, तो जाहिर सी बात है मजबूरी है कि माइनस ही लेना पड़ेगा, तो माइनस माइनस करके आपका प्लस हो गया, ठीक है। उसके बाद नीचे वाले सिचुएशन में देखा जाए तो एक कोने में इसका प्लस है, तो प्लस के साथ क्या लेंगे कि प्लस ही आए, तो प्लस ही लेंगे, जाहिर सी बात है। आप लास्ट में आप उसे चेक कर सकते हैं, उसे चेक करने की जरूरत नहीं है, या जो आएगा करेक्ट ही आएगा। तो चेक करने के लिए आप देख सकते हैं प्लस और माइनस, लास्ट वाले को इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो क्या ये लास्ट वाले माइनस के बराबर आ रहा नहीं आ रहा है, प्लस माइनस माइनस आ रहा नहीं आ रहा, आ, आ ही रहे। और देखिए यहाँ माइनस प्लस, फर्स्ट और लास्ट को मल्टीप्लाई किया तो माइनस प्लस माइनस, वो भी आपका ये लास्ट माइनस के बराबर आ ही रहा है। तो यहाँ से आपका क्लियर हो गया है कि आपका जो साइंस है बिल्कुल सही है, ठीक है। तो आप दोनों, आप इसके दो आंसर बन सकते हैं, तो दोनों तरीके से सॉल्व करने पे आपका आंसर सही होगा, ठीक है। हम केस वन को ले लेते हैं, सबसे बेटर है। तो पहला क्या है प्लस, दूसरा माइनस, तीसरा माइनस, तो प्लस माइनस माइनस हमने यहाँ लिख दिया। क्वेश्चन नंबर टू में आ गए हम, इसके ऊपर प्लस, यहाँ माइनस, यहाँ माइनस, ये पेंसिल से लिखिएगा, ठीक है, फिर बाद में आप मिटा सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ इसको सॉल्व कैसे करेंगे। अब चले हम इक्वल टू, सबसे पहले प्लस है तो ये बताइए टू किसका स्क्वायर होता है, टू तो किसका स्क्वायर होता नहीं, परफेक्ट स्क्वायर नंबर तो है नहीं, तो जो नंबर किसी का स्क्वायर नहीं होता है वो अपने रूट का स्क्वायर जरूर होगा, <clears throat> ठीक है। तो टू तो परफेक्ट स्क्वायर नंबर है ही नहीं है, तो ये किसका स्क्वायर बनेगा, रूट टू का, रूट टू एक्स का स्क्वायर हमने दिया, प्लस का साइन इसके अंदर ऑलरेडी है। <clears throat> सेकेंड टर्म में वाई स्क्वायर है तो हम इसको लिख देंगे प्लस माइनस वाई का स्क्वायर, इसके ऊपर माइनस का साइन है तो माइनस वाई का होल स्क्वायर लिख देंगे, ठीक है। तीसरे वाले में साइन माइनस का है तो यहाँ पर हम लिखेंगे प्लस माइनस रूट एट का रूट एट जेड का होल स्क्वायर, ठीक है। और रूट एट का मतलब आपको मालूम ही होता है कितना होता है, <clears throat> फोर टू या एट, टू रूट टू आपका आ जाएगा। तो या आप इसको रूट एट की जगह पे टू रूट टू लिख दें तो भी चलेगा, तो भी सही है, ठीक है। इसके बाद टू इंटू ए, ए क्या है आपका root two x into B आपका माइनस वाई हो गया। देन आफ्टर दैट, सॉरी यहाँ पर प्लस का साइन आएगा, फिर प्लस आपने फिर से लिखा plus two into B into C, तो बी की जगह पर आपका क्या आ जाएगा माइनस वाई, और सी की जगह पर आ जाएगा माइनस रूट एट जेड, ठीक। उसके बाद फिर आपने प्लस देखा two into A into C, तो ए की जगह पे आपका रूट टू एक्स है और सी की जगह पे माइनस रूट एट जेड है, तो root two x into plus में था ही आपका, ये माइनस में है, minus root eight Z. Okay, तो ये आपका आंसर आ चुका है, आइडेंटिटी आपकी बन चुकी है ए माइनस वाई और माइनस रूट एट की जगह पर आप टू रूट टू लिख दो, ज़्यादा बेटर रहेगा, टू रूट टू जेड का whole square. Okay, hope this is clear. तो बाकी आप यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं, बीच में जो हमने टर्म्स लिखे हैं आप चेक कर सकते हैं, जो two into root two into root two x minus y को मल्टीप्लाई करके आपका ये थर्ड, अ, फोर्थ वाला टर्म बनना नहीं बनना। देखिए इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो plus minus minus two root two x y या इसके बराबर ही आ रहा है, और, और इसके बाद वाले टर्म को देखिए, सेकेंड लास्ट वाला टर्म आपका, इनको मल्टीप्लाई कीजिए, टू माइनस माइनस प्लस ही हो रहा है, साइन को मल्टीप्लाई किया प्लस का साइन बन रहा है, और टू और रूट एट का मतलब आपका हो जाएगा टू रूट टू, तो टू टू या फोर रूट टू वाई जेड आपका बन रहा है, बिल्कुल बन रहा है, सेकेंड लास्ट वाला टर्म प्लस में ही आ रहा है, और, और लास्ट वाला टर्म देखिए आपका ये है प्लस माइनस माइनस का साइन बन रहा है, और इनको मल्टीप्लाई करके आएगा आपका रूट एट की जगह पे टू रूट टू लिख दीजिए आप, टू रूट टू करेंगे तो टू टू या फोर, ये आपका आ रहा है फोर रूट टू, फिर रूट टू है आपका फोर टू या एट, क्योंकि रूट टू बीच में भी आप देखिए आए, ठीक है। तो या तो आप ऐसे कर सकते हैं root two into root eight कितना हो गया रूट सिक्सटीन, रूट सिक्सटीन का मतलब फोर हो गया, फोर टू या एट, तो प्लस माइनस माइनस का साइन बन रहा है, तो माइनस एट एक्स जेड आपका बनी रहे, लास्ट वाले टर्म के बराबर है। तो इनसे आपकी आइडेंटिटी बन चुकी है, A minus B minus C का होल स्क्वायर आपका बन चुका है। Okay, hope this is clear. तो आज की इस क्लास में इतना ही, और अगली क्लास में फिर रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस जो भी हैं, जितने भी हैं, जितने तक होते हैं उनको करेंगे। फिर दो तीन क्लास में आपका, दो या तीन क्लास में आपकी ये क्लास, ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी। Okay, so thank you for today's class.